Bollywood industry में एक वक्त ऐसा भी था जब कैटरीना कैफ और रणबीर कपूर के प्यार के चर्चे हुआ करते थे। दोनों का रिलेशनशिप बेहद ही स्ट्रॉन्ग था, लेकिन जैसे ही अचानक से दोनों का ब्रेकअप हुआ तो फैंस को भी एक बड़ा झटका लगा। जी हाँ, दोनों हमेशा ही लगातार लाइमलाइट में बने रहते थे, लेकिन आज के समय में कैटरीना कैफ अपनी लाइफ में काफ़ी आगे बढ़ चुकी हैं, तो वहीं रणबीर कपूर भी। इसी बीच लॉकडाउन के दौरान कैटरीना कैफ का एक इंटरव्यू वायरल हुआ है, जब उन्होंने अपने दर्द को बयां किया। जी हाँ दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि लॉकडाउन में ऐसे कई इंटरव्यूज सामने आ रहे हैं जिसमें लगातार अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सेलेब्स खुलासे कर रहे हैं। इसी बीच कैटरीना कैफ का भी एक इंटरव्यू वायरल हुआ है, जिसमें उन्होंने अपने ब्रेकअप के बारे में खुलकर बातें की हैं। दरअसल आपको बता दें कि अपने पुराने इंटरव्यू में कैटरीना कैफ ने कहा था कि इससे पहले कि मैं खुद को फिर से जोड़ती, मुझे ब्रेकअप करना पड़ता, मुझे इसे सुलझाना पड़ा, सब कुछ महसूस करना पड़ा जो हो रहा था। मुझे इस साझेदारी में मेरे लिए पूरी जिम्मेदारी लेनी पड़ी। मैं इससे ज़्यादा क्या कर सकती थी या क्या करना चाहिए था, इसको मानने के सिवाय कि जिस चीज़ के लिए मैं जिम्मेदार नहीं थी वो मेरी दिक्कत नहीं थी। मैं बहुत ही भावुक रही हूँ। मैं कर्क राशि की हूँ और एक संवेदनशील आत्मा हूँ। मैं इसको किसी के लिए बिल्कुल भी खोने या बदलने वाली नहीं हूँ, लेकिन रणबीर से अलग होने के बाद एक औरत के तौर पर जो मैंने सीखा वो ये है कि आपको अपनी पहचान को ज़रूरी तौर पर बचा कर रखना चाहिए। आपका आत्मसम्मान खुद से आता है, किसी दूसरे इंसान से नहीं। आप इस दुनिया में अकेले आए हैं और अकेले जाएंगे। मैं ये नहीं कहती कि प्यार में खुद को मत डालो, नहीं, प्यार भरे एक रिश्ते में रहना बहुत खूबसूरत होता है, लेकिन अब मुझे ये पता है कि कोई और आपको आपकी पहचान नहीं देगा। वेल, दोस्तों, इस तरीके से कैटरीना कैफ ने रणबीर कपूर के साथ ब्रेकअप को लेकर ये तमाम बातें शेयर की। हमारी इस खास रिपोर्ट में दर्शकों इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.